हेलो दोस्तों, मेरा नाम है इरशाद और आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि गूगल में जो क्रोम में एक्सटेंशन क्या होते हैं और इसके फीचर क्या क्या है और इसको कैसे यूज़ करते हैं। तो अगर आप ये जान लेंगे तो आपकी लाइफ बड़ी ही आसान और एडवांस हो जाएगी। तो चलिए मैं आपको पहले बता देता हूँ काम क्या क्या होते हैं इसके। जैसे कि मैं कुछ करके दिखाता हूँ आपको। जैसे मैंने ये पढ़ रहा हूँ, the United State had hope to use the ceasefire to evacuate. तो ऐसा कुछ वर्ड आ गया, मुझे इवैक्यूएट का मतलब नहीं पता मान लो, तो मैं क्या करूँगा, इस पर डबल क्लिक करूँगा इस वर्ड वर्ड पे और इस पर क्लिक करूँगा। जो यहाँ पे एक आइकन आया है उसी समय खुल के यहाँ मतलब पता लग गया इवैक्यूएट। अगर मुझे इसको सुनना है तो मैं स्पीकर पर क्लिक कर दूंगा,
Evacuate.
Evacuate, इसने बोल भी दिया कि एवैक्यूएट, आप गलत पढ़ रहे थे। और हिंदी में सुनना, हिंदी में सुन सकते हैं खाली, देखा।
खाली।
इसी तरह मुझे किसी भी वर्ड का मतलब नहीं पता है, मैं पूरे न्यूज़ पढ़ते पढ़ते कहीं भी जा रहा हूँ और मुझे लर्निंग का नहीं पता है, किसी डायमेंशन का नहीं पता, मैं क्लिक करूँगा डायमेंशन पे और ये बता देगा डायमेंशन का क्या मतलब है कि अब इसको मैं सुनना चाहूँ सुन भी सकता हूँ,
I am.
यानी कि मंगाना जो भी है इसका मतलब। तो इसी तरह मैं इसमें और भी फीचर जैसे कि इसमें क्लिक करा, उसके बाद ये किसी दूसरे भाषा में मैं इसको कन्वर्ट करना चाहता हूँ लगे हाथ, तो मैं चाहता हूँ इसको रशियन में क्या बोलते हैं, अभी ये क्लिक करके देख सकता हूँ। तो रीचिंग रशियन में भी, मतलब रशियन भाषा, सॉरी, मतलब अगर ये रशियन भाषा होता तो जाके ये हिंदी में इसको कन्वर्ट कर देता, लेकिन ये इंग्लिश से मैंने हिंदी सिलेक्ट किया है तो इंग्लिश से हिंदी कर रहा है। कोई भी वर्ड अगर रशियन होता तो रशियन से हिंदी करता। अब मतलब कोई भी भाषा हो उसको आप हिंदी में कर लेंगे तो ये ला देगा। जैसे कि मैं चूज से इसका करता हूँ और क्लिक करता हूँ तो ये हिंदी हो गया चुनता। और सपोज़ मुझे यहाँ से लेकर यहाँ तक का पैराग्राफ ही नहीं आ रहा समझ में क्या है, तो मैं पूरा सिलेक्ट करके इस पर क्लिक कर दूंगा तो ये पूरा सेंटेंस ही हिंदी में कर देगा ये कि क्या है। अब मुझे इतना टेंशन लेने की जरूरत नहीं कि मैं इसका एक एक वर्ड जाके डिक्शनरी में चेक करूँ। ये भी बहुत अच्छा है। अब जैसे मैं यहाँ से दिखाता हूँ यूज़ the radio यहाँ से कैंसर के लिए, अब मैं इस पर क्लिक कर दूंगा सीधा ये चेंज कर रेडियो तरंगों का उपयोग करें कैंसर फार्म इलाज की के लिए, ये हो गया। तो अब ये एक फंक्शन हो गया। अब चलते हैं दूसरे में। सपोज मैंने गूगल में कुछ इमेज खोले, अब मैं सबको एक एक करके क्लिक करूंगा, उसके बाद मैं इसको व्यू इमेज पे क्लिक करूंगा, फिर एक नया टैब ओपन होकर आएगा। इससे बढ़िया तो है कि मैं कोई ऐसा एप्लीकेशन होता कि मैं सब इमेज को वहीं दिख रहा। अभी मैंने, मैं दिखाता हूँ कैसे, ये देख लीजिए, मैंने बस सिर्फ इमेज पे उंगली रखी और ये जूम हो गया। मैंने यहाँ रखी, ये जूम हो गया।
और मैंने यहाँ रखा, ये जूम हो गया, यहाँ रखा, जूम हो गया। मतलब जो भी मैं पिक्चर देखना चाहूँगा और वो एक बार में ही जूम हो जाएगा। ये देखो तुरंत हो गया, फुल क्लियरिटी के साथ। मैं आपको नया इमेज निकाल के दिखा देता हूँ किसी भी चीज़ का। जैसे कि मैं अपने चैनल का नाम S K Y M Y Y N D लिख दिया मैंने। अब जैसे ही मैंने ये सर्च मारा तो ये मेरे चैनल के कुछ आइकन्स आ गए। तो अब जैसे मैं इसे इसको जूम करना, इस पर ले जाऊँगा, छोड़ दूंगा, वो अपने आप ही जूम कर देगा। ये हो गया जूम। तो इसका बैकग्राउंड का पीछे इमेज हट चुका है, इसलिए ऐसा हो रहा होगा। अब यहाँ पे देखते हैं अमेज़न पे, ये आ गया बिल्कुल, ये आप नहीं जानते होंगे, ये मेरा पिक्चर है, आ गया। मतलब जो पिक्चर मैं रखूँगा वो अपना आप जूम करके दिखा देगा ये। और ये वो पिक्चर नहीं दिखा पाएगा जो मतलब मैंने रिमूव कर दी होंगे, जो मैंने रिमूव कर दी वो नहीं, ये अभी है मेरा पिक्चर तो इसलिए आ रहा है ये। तो ये फीचर है एक। अब और है जैसे कि मुझे फेसबुक चलाना है तो फेसबुक मैं इसमें बार बार चलाऊंगा, एफ बी इसे लिखूंगा एफ बी और फिर साइन इन करूंगा, फिर वहाँ जाऊंगा। इससे बढ़िया है कि मैं इसके अंदर भी एफ बी चला सकता हूँ। यहाँ पर साइड में यहाँ पर दिखाता हूँ मैं, मैंने ओपन कर रखा है, ये एक छोटा सा ब्राउज़र खुल के आ जाएगा और इसको क्लोज भी कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए इसमें चैटिंग के लिए भी अच्छे ऑप्शन आ रहे हैं, छोटा सा, और मेरा ब्राउजिंग भी होता रहेगा। और जब मैं इसको क्लोज कर दूंगा कोई दिक्कत नहीं है, बार बार वो करने की जरूरत नहीं। छोटा सा ब्राउज़र, यहाँ से मैं साइड में जा रहा हूँ, साइड में जा रहा हूँ और यहाँ पर मैंने कर रखा है, इस पर डबल क्लिक करा, ये ओपन हो गया। इससे मैं सब कुछ कर सकता हूँ, जैसे मोबाइल में करता हूँ। मैं न्यूज़ फीड देख सकता हूँ कि आज किसने क्या क्या मतलब नया नया वो भेजा है, पिक्चर करें। मैं रिक्वेस्ट देख सकता हूँ किसने क्या क्या, मैं नोटिफिकेशन देख सकता हूँ, सब कुछ देख सकता हूँ, लाइव चैट कर सकता हूँ। तो ये फेसबुक भी साइड में देख सकता हूँ, तो मुझे लॉगिन करने की जरूरत नहीं है बार बार। अब मुझे ईमेल देखना है, ईमेल भी देख सकता हूँ। मैं यहाँ पर गया हूँ तो आप देख सकते हो कि साइड में जीमेल खुल गया। ये ये मेरा ऊपर कोने में ये जीमेल आ गया। इसको मैं शो कर दूंगा एक बार, शो इन टूल बार, तो अब यहीं रहेगा। अब देख सकते हैं मैंने मेरा जो सारा चैनल का वो जो भी है सारा ईमेल यहीं पर आ रहा है। और इसमें मल्टीपल मैं लॉगिन कर सकता हूँ, एक जीमेल, दो जीमेल, और इसमें सब कुछ कर सकता हूँ। मैं मेल सेंड कर सकता हूँ, रिसीव कर सकता हूँ, देख सकता हूँ, ए टू जेड चीज़ कर सकता हूँ इसमें आराम से, इस छोटे से ब्राउज़र में। और क्लोज़ करूँगा तो ये कोने में चला जाएगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। कोई नया मैसेज आएगा या ईमेल आएगा तो यहाँ साइड में नोटिफिकेशन दिखा देगा कि आपके पास कोई ईमेल आया है, ठीक है। अब सपोज़ मैं क्या करता हूँ कि सारे टैब को क्लोज़ कर देता हूँ, एक दो तीन चार पाँच मैंने बंद कर दिए। अब देखिए मैं एक बटन दबाऊंगा सारे बैक आ जाएंगे। यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच, तो मैंने बैक बटन लगा दिया, सारे बटन वापस आ गए, ठीक है। अब देखो एक फीचर और दिखाता हूँ मैं।
सपोज़ अब मैं कुछ चला रहा हूँ, पिक्चर मूवी देख रहा हूँ और एकदम से मेरे ऑफिस में कोई आ जाता है मैनेजर कि भाई क्या देख रहे थे, तो मैं एक बटन ऑन करके रखूँगा, एकदम से मैं ये दबा दूँगा तो सारा गायब ही हो जाएगा। ये देखो नया ब्राउज़र बन के आ गया ये। फिर मैं वापस दबाऊँगा, छः के छः टैब वापस आ जाएंगे, समझ रहे हो?
मेरे को तो पता ही नहीं था।
ठीक है। अब जैसे ही मैं फिर मेरा मैनेजर चला जाएगा, फिर मैं वापस लग जाऊंगा अपने काम में, हाँ भाई क्या क्या देख रहा था, गूगल सर्च कर रहा था और ये हो गया। फिर आता और जैसे ही वो आएगा मैं जब इस बटन पर दबाऊंगा सारे गायब हो जाएंगे, नया पेज खुल जाएगा, तो समझ जाएंगे बंदा काम कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो ये ये फीचर भी है इसमें। और मैं बता दूँ आपको और कौन कौन से मैं खुद बता देता हूँ। अब सपोज़ मेरा एक वेबसाइट है, यूट्यूब है, मेरा ना यूट्यूब पे मेरा एक चैनल है, देखिए यूट्यूब मेरा एक यूट्यूब पे चैनल है, मैं यहाँ दिखा देता हूँ, जिस पर मैं वीडियो अपलोड करूँगा। तो ये माई चैनल है, इस पर गया मैं। अब मैंने कोई वीडियो अपलोड तो कर दिया, लेकिन ये व्यू जो दिख रहा है सिस्टम व्यू दिख रहा है, मुझे ना मोबाइल व्यू देखना है कि मोबाइल में ये कैसा दिखता है। ठीक है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर जाऊँगा और यहाँ यूज़र एजेंट है, इस पर क्लिक करके मैं जिस जैसा मैं सिलेक्ट करूँगा ये वैसा बन जाएगा। तो मैं android सिलेक्ट कर लेता हूँ कि android पे मेरा वेबसाइट दिखेगा कैसा, यूट्यूब मैंने सिलेक्ट कर लिया। अब देखिए इसको मैं छोटा कर देता हूँ, ये देखिए बिल्कुल मोबाइल व्यू है, बिल्कुल मोबाइल की तरह प्लेलिस्ट खुल गया, ये वीडियो भी वैसे ही बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही होता है मोबाइल में व्यू। आप देखेंगे तो कभी, अब देखिए कोई वेबसाइट खोलिए मोबाइल व्यू में खुलेगा। जैसे मैं जी एस एम खोलता हूँ, जी एस एम अरीना, तो ये मोबाइल व्यू में ज़्यादा अच्छा खुलता है, कभी देखा हो तो आपने। ये देखो बिल्कुल मोबाइल व्यू में खुल गया। अब मैं बिल्कुल मोबाइल व्यू की तरह डेस्कटॉप पे मतलब मोबाइल व्यू में देख पा रहा हूँ बिल्कुल अच्छी तरह। यहाँ नेक्स्ट करूँगा ऐसे घूम जाएगा बिल्कुल। आप देखते हो कई बार कि मोबाइल में ही ऐसा यूज़ होता है। मेरा टच स्क्रीन है तो मैं टच स्क्रीन भी कर सकता हूँ। देखो मेरा सिस्टम में टच कर रहा हूँ, बिल्कुल मोबाइल की तरह प्ले कर सकता हूँ छोटा करके। ठीक है, कोई भी वेबसाइट में क्या देख सकता हूँ कि मोबाइल व्यू कैसा दिखता है क्रोम के अंदर। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट। अब सपोज़ कि मुझे ना अपने ही इस चैनल का एक, अब मैं इसको वापस कर देता हूँ यूज़र एजेंट को एज ए क्रोम, क्रोम पे कर देता हूँ वापस, डिफ़ॉल्ट, डिफ़ॉल्ट कर दिया मैंने इसको, ठीक है। अब मेरा वापस वैसा हो गया। अब सपोज़ कि मुझे ना इसका स्नैपशॉट लेना है और मुझे बताना है कि कौन, मतलब इस कैसे कैसे इस चैनल को क्या क्या चीज़ है, तो मैं क्या करूँगा, इसका स्नैपशॉट के लेने के लिए कि मेरे पास एक बटन है यहाँ पर, इस पर क्लिक करके मैं शो कर देता हूँ। और मैं इस पर क्लिक किया और यहाँ पर कहता हूँ सिलेक्टेड एरिया में इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ कि यहाँ से एक बार रिफ्रेश कर लीजिए इसको जब भी बटन हो जाए। अब ये मैं जैसे ही मैं जाऊँगा यहाँ पर और मैं यहाँ ले लूँगा सिलेक्टेड एरिया और मैं इसको यहाँ से लेकर के एंटायर पेज, ये कह रहा है इतना सिलेक्ट कर रहा हूँ मैं, जैसे कि मैंने ये सिलेक्ट कर लिया यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। और मैं इसको छोड़ दूंगा और एंटर मार दूंगा। हम्म, हम्म, हो जाए मेरे भाई। हाँ, एन पे क्लिक कर, क्लिक करने के बाद अब देखो कि मेरा जितना बड़ा मैंने पेज सिलेक्ट किया था ये यहाँ पर आ गया है। आने के बाद इसमें ऑप्शन है कि आप क्या क्या करना चाहते हो, इसको आप एडिट भी कर सकते हो, इसमें जाके लिख भी सकते हो। इसके लिए लेकिन साइन इन करना पड़ेगा, तो मैं अभी साइन इन नहीं कर रहा हूँ। आप इसमें सब कुछ कर सकते हो। मैं एक बार दिखा देता हूँ कैसे करता हूँ। हाँ देखिए ये आ गया ऑप्शन। अब मैं इसमें चाहूँ तो लिख सकता हूँ कि ये देखो ये होम है, इसमें कलर चेंज कर लेता हूँ मैं थोड़ी देर के लिए, रेड ले लेता हूँ। ये सब मैं क्रोम में ही कर रहा हूँ। अब ये प्ले लिस्ट है, और ये सॉरी इसका कलर चेंज कर लेता हूँ, ये हो गया कलर चेंज, ठीक है। ये डिस्कशन है, ये अबाउट है, यहाँ पे सब्सक्राइब करना है आपको, ठीक है। तो ये हो गया। और इसमें मुझे एरो लगाना है तो मैं एरो लगा सकता हूँ ऐसे, इस एरो का भी कलर चेंज कर सकता हूँ। मुझे और रेड करना है इसको तो मैं और रेड कर लेता हूँ, ये लो। इस एरो से मैं बता दूँ यहाँ सब्सक्राइब का बटन है। और मुझे कुछ लिखना है तो लिख भी सकता हूँ मैं, स्क्वायर देना स्क्वायर दे सकता हूँ इस तरह, ठीक है। और इसमें कोई चीज़ ब्लर करनी है तो मैं ब्लर भी कर सकता हूँ इस फोटो को कि भाई यहाँ पे ये चीज़ छुपा देता हूँ मैं, कोई पढ़ लेना ले। मैं यहाँ छुपा देता हूँ कि कोई मेरे चैनल का दूसरा चैनल ना देख ले। और इसको जूम कर सकता हूँ, मिनिमाइज़ कर सकता हूँ। बाकी फिर बाद में यहाँ पे जाके डन कर दूंगा तो ये पेज का ओवरव्यू दे देगा ऐसा। और इसको आप सेव कर लीजिए अपने कंप्यूटर में। तो मैं इसको सेव कर लिया है, ये देखिए सेव होके ऐसा आ गया है। मैंने अभी बनाया था, ब्लर भी किया था हमने, घेरा भी लगा था, रेक्टेंगल भी लिया हमने, लिखा भी, एरो भी लगाया, और इस तरह मेरा इमेज बहुत अच्छा क्रोम से निकल गया। और फीचर है अभी, मान लो कि मैं कोई वेबसाइट अपना लॉगिन करता हूँ, तो मैं मीडिया फायर करता हूँ, मीडिया, मीडिया फायर, ये एक मेरा अपलोडिंग वेबसाइट है जहाँ पर हम मीडिया अपलोड फायर। अभी मैं इस वेबसाइट पर गया, लॉगिन किया। लॉगिन करने के बाद क्या हुआ, ये उसने बोला साइन इन करो, तो मैं लॉगिन किया मैंने यहाँ पर। अब देखते रहिए, जैसे लॉगिन करने का ऑप्शन यहाँ पर देख रहा है एक वन वन लिखा आ रहा है और मेरा ईमेल और पासवर्ड ऑटोमेटिकली डल गया इसमें, तो मुझे बार बार लॉगिन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर मैंने एक प्रोग्राम इंस्टॉल कर रखा है तो मैं लॉगिन करूँगा सीधा ये लॉगिन हो जाएगा। इस तरह मैं चाहे कितना भी कोई भी वेबसाइट खोलूँ, जैसे मैं अमेज़ोन खोल के दिखाता हूँ, अमेज़ोन मैंने लॉगिन करा, जितने मैंने वेबसाइट पहले खोले थे और मैं लॉगिन करने की बारी आएगी जैसे, तो अपना पासवर्ड और यूज़र आईडी डल जाएगा, मुझे कभी ज़रूरत नहीं पड़ेगी कुछ करने की। ये पूछ रहा है Y A C M A eight A, तो ये अमेज़ोन की साइट पे अभी प्रॉब्लम है इसलिए हो रहा है। मैं फ्लिपकार्ट में खोल के दिखाता हूँ, फ्लिपकार्ट नहीं तो कोई भी एफ बी फेसबुक ही खोल लेता हूँ। तो आप देखोगे जैसे फेसबुक में लॉगिन करूँगा, फेसबुक में तो ये सिस्टम है ऑटोमेटिकली लॉगिन कर देता है। तो अगर मैं साइन आउट कर देता हूँ, इसको साइन आउट करता हूँ एक मिनट के लिए, अब देखोगे कि यहाँ पर मेरा अब देखोगे यहाँ पर ऑप्शन आ गया ऑटोमेटिकली। और मैंने जितने जितने ईमेल से मैंने जितने भी वो करे थे लॉगिन सारे आठ, मतलब कह रहा है कि आपके पास आठ यूज़र आईडी पासवर्ड है पासबुक फेसबुक के। मैं लॉगिन कर देता हूँ इसको, मतलब पेज के लिए मेरा अलग है, मेरा पर्सनल अलग है। तो ये लॉगिन हो गया, मुझे ना यूज़र डालने की ज़रूरत है ना पासवर्ड डालने की ज़रूरत है, हमेशा यूज़र आईडी पासवर्ड रहेगा। और मैं दिखा देता हूँ आपको वीपीएन। अगर मान लो कि मैं यहाँ पे गो कर देता हूँ इस एप्लीकेशन के थ्रू, तो अब मेरा क्या है कि कोई भी आईपी ट्रैक नहीं कर सकता कि मैं कहाँ से इस कंप्यूटर को चला रहा हूँ। तो ये मैंने ऑन कर दिया है। तो और इसमें बहुत सारे, इसी को एक्सटेंशन बोलते हैं। अब एक्सटेंशन होता क्या है मैं बताता हूँ आपको। इतने सारे फीचर बताने के बाद शायद आप समझ में आ गया कि बहुत सारे फीचर होते हैं इसमें। जैसे गूगल प्ले स्टोर होता है, इसमें क्या होता है, इसके ऐप्स जो है मोबाइल में चलते हैं, ठीक है। जो इसके अंदर ऐप्स है सारे वो मोबाइल में चलते हैं आपके, जो भी मोबाइल होता है आपका। जैसे कोई भी ऐप्स इंस्टॉल करेंगे तो इसका ऐप है जो मोबाइल में चलेगा। इसी तरह क्रोम का भी अपना एक स्टोर है, इसके ऐप्स जो है क्रोम में ही चलेंगे। ये दिख रहा है, ये सारा जो ऐप्स है ये इसको एक्सटेंशन बोलते हैं। ये इसके पास भी तीनों चीज़ होता है, ऐप्स, गेम, एक्सटेंशन और थीम, तीनों चीज़ हम कर सकते हैं। तो मैं अभी बता देता हूँ एक्सटेंशन के बारे में, जितना चीज़ मैंने बताया एक्सटेंशन ही एडवांस फीचर है इसमें। तो अब क्या है कि ये एक्सटेंशन खुलता कैसे है मैं बताता हूँ कि अगर, और इसको यूज़ हम बिल्कुल android की तरह कर सकते हैं। तो हमें क्या करना होगा, इसके लिए यहाँ पर जाना होगा। अगर अपना गूगल, पहले गूगल खोल लीजिए, Google W Google dot co dot I N, मैं इंडिया का खोल रहा हूँ। ओपन होने के बाद यहाँ पर जाइए, ये बिंदी बिंदी जो नज़र आ रही है इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऑप्शन नहीं आ रहा वैसे तो, ठीक है, कोई बात नहीं। आप एक काम करिए, यहाँ पर जा कर के ना इस पट्टी के नीचे लेफ़्ट क्लिक करिए और नीचे आइए। बिल्कुल नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा शो ऐप शॉर्टकट, इस पर जैसे मेरा ओके हुआ पड़ा, अगर आपका ओके नहीं तो ओके कर लीजिए इसको, ठीक है। जैसे अभी मैंने हटा दिया तो देखो कुछ भी नहीं है, अभी मैं ओके करना आपको, मतलब लेफ्ट क्लिक करके शो ऐप पे ओके कर देना। जैसे ओके करेंगे तो कोने में ऐसी बिंदी बिंदी आ जाएगा कलरफुल, इस पर क्लिक करेंगे। अब आप, मैंने क्लिक किया, क्लिक करने के बाद क्या होगा, यहाँ पर आ जाएगा वेब स्टोर। जैसे गूगल प्ले स्टोर का अपना प्ले स्टोर है, इसका भी अपना एक प्ले स्टोर है, ठीक है। अब हम इस पर क्लिक करेंगे, जैसे क्लिक करेंगे तो ये वेब स्टोर खुल के आ जाएगा। लेकिन खुलने के बाद आपको ध्यान देना है कि यहाँ पर एक्सटेंशन पे क्लिक करना है आपको, ठीक है। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो अब इसके जितने ऐप्स हैं सब आ गए, ठीक है। अब मैं एक मिनट के लिए सारे ऐप्स हटा देता हूँ जो भी मैंने लगा रखे थे, ठीक है। अभी मैंने आपको एक फ़ीचर दिखाना भूल गया था, मैं दिखा देता हूँ एक फ़ीचर और अच्छी तरह, शायद वो आपके ज़्यादा काम आएगा। जैसे मान लो मैं यूट्यूब का वीडियो देख रहा हूँ, जैसे कि मैंने अपना ये वीडियो खोल लिया, खोलने के बाद क्या होता है, आवाज़ कम ज़्यादा करना, तो मैं देखो माउस का इस माउस का स्क्रॉल अप डाउन करूँगा तो ये हो जाएगा, दिख रहा होगा आपको। मैं माउस अप डाउन कर रहा हूँ, स्क्रॉल घुमा रहा हूँ तो वॉल्यूम कम ज़्यादा हो रही है, ठीक है। इसमें और भी फीचर है नीचे बहुत सारे आ गए, देखो ये एक, मैं इसको घुमाना चाहूँ इमेज को घुमा सकता हूँ, इसका कलर चेंज कर सकता हूँ, मैं ऐसा ऐसा कर सकता हूँ। देखो कितने सारे कलर चेंज हो रहे हैं, लाल, पीला, ब्लू, गुलाबी। मतलब वीडियो को मैं किसी भी किसी भी तरह देख सकता हूँ। मैं ऐसा देख ऐसा बना के देख सकता हूँ, दिख रहा है सारा कैसा कर दिया मैंने इसको। और अच्छा नहीं लग रहा मैं ऐसा कर दूंगा, ऐसा ही ऐसा कर दूंगा, ये ओरिजिनल है, ठीक है, ठीक है। और इसमें बहुत सारे ऑप्शन फीचर भी है कि जैसे कि मैं इस पर कर देता हूँ, ये उल्टा हो जाएगा, बिल्कुल ऐसा बड़ा सा हो जाएगा, वापस कर दूंगा छोटा हो जाएगा। और पिक्चर अगर इसी मुझे पिक्चर खींचना है इसी का, तो मैं पिक्चर भी खींचूंगा, ये पिक्चर आ गया उसी समय, मतलब वीडियो चल रहा था जो स्नैपशॉट आ गया ऐसा, उसी नेक्स्ट ब्राउज़र का आ गया पिक्चर। तो यही फीचर है। तो हम फिर से चलते हैं बैक अपने क्रो इस ब्राउज़र पे, यहाँ पर। तो हम यहाँ पे थे कि ये स्टोर पर आने के बाद हमें जाना है इस कोने पे, कोने पे जाने के बाद हमें जाना है वेब स्टोर पे, और इसके बाद हमें क्लिक करना है एक्सटेंशन पे। अब एक्सटेंशन पे आने के बाद अब जिसको भी ऐड करेंगे अभी देख पा रहे हैं यहाँ पे कोने पे कुछ भी नहीं है, ठीक है, बिल्कुल खाली है। अब मैं जिस चीज़ को भी ऐड करूँगा वो कोने में ऐड हो जाएगा। दिखा देता हूँ कैसे। अब मान लो कि मैं व्हाट्सअप ऐड कर लेता हूँ एक बार, मैं व्हाट्सअप, यहाँ व्हाट्सअप लिख देता हूँ, डब्लू एच ए व्हाट्सअप। जैसे मैंने ऐड किया और एक्सटेंशन में क्लिक कर दिया। एक्सटेंशन पे ध्यान देना कि आपको एक्सटेंशन पे क्लिक करके रखना है। अब इंस्टा ऐप में ऐड कर रहा हूँ, इसको व्हाट्सअप ही बोलते हैं वैसे, इंस्टा ऐप। अब मैंने यहाँ पे क्लिक करके ऐड पे क्लिक कर देना, जैसे इंस्टॉल और करते हैं ना गूगल प्ले स्टोर में, ऐसे इस तरह मैं इसमें इंस्टॉल कर सकते हैं। अब मैंने इसको इंस्टॉल कर दिया। अब देखेंगे अब कोने में ये ऐड हो गया ऑटोमेटिकली। अब तो एप्लीकेशन चलाने के लिए लॉगिन करना पड़ता है, जो कि मैं लॉगिन नहीं कर रहा हूँ अभी। जैसे आप लॉगिन कर लेंगे व्हाट्सएप को यहाँ से, ठीक है, तो क्या होगा, यहाँ पर सारे आपके एसएमएस दिखने लग जाएंगे। आप एसएमएस यहीं से देख सकते हैं, यहीं से एसएमएस सेंड कर सकते हैं, आपको वेबसाइट में जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो ये एक्सटेंशन गया कहाँ जो हमने इंस्टॉल किया है, इसके लिए बता देता हूँ। अब लेफ्ट साइड में कोने में जाइए, तीन बिंदी पर क्लिक करिए, नीचे आइए सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद राइट लेफ्ट साइड आइए, यहाँ पर यहाँ लिखा हुआ है एक्सटेंशन, इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपको दिखेगा इतने जो भी आपने अभी इंस्टॉल किया था वो दिख जाएगा। ये रहा, हमने इंस्टॉल किया था। अगर ये आप इंस्टॉल करते हैं और यहाँ पर टिक नहीं रहता तो ये आपका डिसेबल हो जाएगा, मतलब कोने में नज़र नहीं आएगा। लेकिन जैसे ही आप किसी भी चीज़ को यहाँ पर एनेबल करेंगे तो ये कोने पर नज़र आने लग जाएगा। जैसे मैंने दो चीज़ और इंस्टॉल कर रखा है, जैसे आई जूम है, लॉक है, मैजिक एक्शन फॉर यूट्यूब है। मैं इसको एनेबल करता हूँ, देखो जैसे एनेबल करूँगा ये कोने में नज़र आने लग जाएगा। और इस पर क्लिक करूँगा तो इसके कुछ ऑप्शन आ जाएंगे कि आप ये ये कर सकते हो। तो इसी को एक्सटेंशन बोलते हैं। जितना भी मैंने अभी कुछ किया है सब कुछ मैंने यहाँ से डाउनलोड किया है, ठीक है। इसके होम में चलते हैं, एक्सटेंशन में चलते हैं। आप कुछ भी डाउनलोड कर लीजिए, नोटपैड, स्क्रैच पैड, डिजाइनिंग, जिस तरह आप android में आप यूज़ करते हैं उसी तरह आप आराम से इसी में यूज़ करते हैं। आप मूवीज़ पढ़ सकते हैं, किताब पढ़ सकते हैं, कुरान पढ़ सकते हैं, गीता पढ़ सकते हैं, रामायण पढ़ सकते हैं। ये स्टिकी नोट है, मैं इसको डाउनलोड करके दिखाता हूँ एक बार। मैं इस पर ऐड जाऊँगा और ये जब इंस्टॉल करेंगे तो ये ऑप्शन दिखाएगा कि कैसा कैसा आपको दिखेगा। ये ऐसा हो जाएगा, कोने में आ जाएगा, ये देखिए कोने में ऐसा आएगा, फिर ऐसा लिख सकते हैं आप, फिर अगला पिक्चर लगा रखा है, फिर अगला पिक्चर लगा रखा है, ठीक है। तो अगर आप ये अच्छा नहीं लग रहा आपको तो यहाँ पे क्लिक करेंगे रिलेटेड पे एक्सटेंशन, तो इससे रिलेटेड बहुत सारे उसी जैसे एक्सटेंशन आ जाएंगे। जैसे हम गूगल प्ले स्टोर में लिखते हैं ना वीडियो प्लेयर, तो बहुत सारे वीडियो प्लेयर आ जाते हैं। ऐसे इसमें है कि एक तो आपने लिख दिया लेकिन रिलेटेड बहुत सारे यहाँ पर आ जाते हैं, ठीक है। अगर मैं इसको ऐड टू क्रोम करता हूँ तो ये हो जाएगा, थोड़ा सा टाइम समय लेता है ऐड होने में और ये ऐड हो जाता है। ये ऐड हो गया, दिख रहा होगा कोने में। अब इसमें मैं नोट लिख सकता हूँ कुछ भी, मैं लिख के दिखाता हूँ।
Hi this this is extension. अब स्पेलिंग गलत होगी तो इसमें लेफ्ट क्लिक करेंगे और एक्सटेंशन में कर देंगे तो ठीक हो जाएगा। This is extension video class, ठीक है। अब मैं जितना ये हो गया, और देखिए कुछ भी और भी ऐड कर सकते हैं हम, टाइमर अलार्म कर सकते हैं कि हमारी आधा घंटा काम करेंगे, आधे घंटे बाद अलार्म बजने लग जाए, वो भी कर सकते हैं हम। कोई जूम करना है, शेड्यूल जूम करना है, वो कर सकते हैं। इसमें सब कुछ लिख रखा है, जैसे कि डिक्शनरी है यहाँ पर, आप चाहे तो क्रोम को लॉक कर सकते हैं। ये ब्लैक मेनू है, इसको मैं ऐड करके दिखाता हूँ, ये बहुत अच्छा एप्लीकेशन है। जैसे आप ब्लैक मेनू पर जाएंगे, ये देखिए यहाँ पर एक ब्लैक मेनू है। याद रखिए कुछ भी डाउनलोड करने से पहले आपको यहाँ पर एक्सटेंशन पे होना चाहिए, नहीं तो ऐप्स डाउनलोड हो जाएगा, ऐप्स एक वेबसाइट की तरह काम करेगा, वो बेकार होता है। ठीक है, मैं ब्लैक मेनू कर रहा था, ब्लैक मेनू कहाँ चला गया, चलो खो गया लगता है। हाँ, आप पीडीएफ रीडर कर सकते हैं, पीडीएफ एडिटर डाउनलोड कर सकते हैं, म्यूज़िक प्लेयर कर सकते हैं, ये कर सकते हैं, बिल्कुल एकदम android मोबाइल की तरह आप हर चीज़ यूज़ कर सकते हैं इसमें। जैसे ब्लैक मेनू में कर रहा था, ये ब्लैक मेनू देखिए कितना बढ़िया है, इस पर मैं क्लिक करता हूँ और इसको ऐड करता हूँ। ये क्या होता है, गूगल की सारी सर्विस जो है एक पेज में आपको मिल जाएगी। जैसे ये ऐड हो गया, ऐड होने के बाद आपको जब यहाँ पर ज़्यादा ऐड हो जाएंगे तो कुछ इसके नीचे आने लग जाएंगे। अब वही है कि यहाँ पर नहीं आया तो आपको क्या करना है, इस तीन बटन पर क्लिक करना है, सेटिंग पे जाना है, सेटिंग पे जाने के बाद आपको सेटिंग पे जाना है, सेटिंग पे जाने के बाद इधर एक्सटेंशन में जाना है, एक्सटेंशन में जाने के बाद ब्लैक मेनू को इनेबल कर देना अगर इनेबल नहीं है तो, और अलाउ टू इनकॉग्नि इनकॉग्निटो में भी कर दोगे तो बेटर रहेगा। इससे क्या होगा, जब आपका ब्राउज़र हिडन मोड में जाएगा तो भी आप इसको यूज़ कर पाएंगे। अब देखिए क्या है ब्लैक मेनू में दिखा देता हूँ। ब्लैक मेनू वो है कि अगर आप इसको जैसे ओपन करेंगे तो आपने जो जीमेल ओपन कर रखा था अपने इस ब्राउज़र में, आप उसकी सारी सर्विसेज देख सकते हो, ट्रांसलेशन, मैप देख सकते हो, यूट्यूब देख सकते हो, बिल्कुल छोटे से ब्राउज़र में देखो यूट्यूब चल गया। ठीक है, अब न्यूज़ पढ़ सकते हो उस छोटे से ब्राउज़र में, कोने में छोटा सा ब्राउज़र खुल गया है। अब जीमेल देख सकते हो आपने सारे, परमिशन दे दो यहाँ से एक बार इसको, ये दे दिया मैंने। ठीक है, अब फिर से इसमें जाके दिखाता हूँ मैं आपको जीमेल पे, ये जीमेल यहाँ से दिख जाएगा आपको सारा कि कौन सा जीमेल आया। उसी तरह फिर गूगल ड्राइव में क्या क्या आपने फ़ोटो डाल रखे हैं, इमेज डाल रखे हैं, वो दिख जाएगा आपको। कैलेंडर देख सकते हैं, आपने नोट देख सकते हो क्या क्या आपने नोट कभी लिखा हो, कीप एक गूगल का सर्विस है नोट, मतलब सारे फीचर जितने भी है देख इतने सारे, और ऐड भी कर सकते हो आप। मैं ऐसे उठा के यहाँ डाल दूंगा तो ये ऐड हो जाएगा, ये गूगल प्ले सर्विस ऐड हो गया। अभी देखो android का गूगल प्ले सर्विस भी ऐड हो गया इसमें।
अगर आपको कुछ भी पूछना है मेरे को व्हाट्सअप करिए, मैं नंबर नीचे दे दूँगा, आप व्हाट्सअप करिए, आप मुझे मुझसे पूछिए, फ़ोन करिए मेरे को और समझिए कि क्या चीज़ है, कैसे है, सब कुछ मैं बताऊंगा आपको। कमेंट बॉक्स में जानिए, अगर आपको नहीं आ रहा तो क्वेश्चन करिए, मैं ज़रूर हंड्रेड परसेंट रिप्लाई करता हूँ, ठीक है। तो देख सकते हैं गूगल की सारी सर्विस जितनी भी है ए टू जेड आपको एक एक्सटेंशन में मिल गई है, कुछ भी हो ए टू जेड है, या फोटो वाला ही ले लो। मैं ये देखो फोटो उठा के मैंने यहाँ डाल दिया है, इसको पकड़ो यहाँ से, इस पर क्लिक करेंगे और फोटो को पकड़ेंगे, कहाँ गया फोटो, ये रहा, इसको पकड़ के यहाँ डाल देंगे तो एल्बम आर्काइव जो हमने फोटो डिलीट मारी थी वो यहाँ आ जाएगी। मतलब कहने का मैं ये कहना चाहता हूँ कि एक्सटेंशन उसी को बोलते हैं कि इन क्रोम का एक ब्राउज़र, क्रोम को हम एज ए android मोबाइल की तरह यूज़ कर सकते हैं। इसका एक अपना प्लेटफॉर्म है, जैसे android का अपना एक मोबाइल android प्लेटफॉर्म है, इसका क्रोम का भी अपना एक्सटेंशन प्लेटफॉर्म है। तो इसमें हम हर चीज़ कर सकते हैं जैसे हम उसमें करते हैं। अगर आपको मोबाइल का स्क्रीन इसके अंदर दिखाना है तो भी दिखा सकते हैं, आप रिमोट की तरह यूज़ कर सकते हैं अपने मोबाइल से इस क्रोम को, ए टू जी चीज़ कर सकते हैं, फ़ोटो खींच सकते हैं, रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, लिख सकते हैं। मैंने बहुत चीज़ करके दिखाया है। तो मैं आपको दोबारा ले चलता हूँ सेटिंग में जाके एक्सटेंशन में एक एक्सटेंशन मैनेजर होता है, उसको डाउनलोड कर लीजिए सबसे पहले, उससे आसानी होती है, सारे एप्लीकेशन एक ही जगह दिख जाते हैं। जैसे कि मैंने ये इंस्टॉल कर लिया है, अब देखिए ये एक्सटेंशन मैनेजर है मेरा। इसमें क्या है, जितने मैंने आज तक यूज़ किया है ना, सारे एक्सटेंशन यहाँ पर आ गए, देख सकते हैं। मतलब मैं जिसको ऑन कर दूंगा ये ऑन हो जाएगा एक बार में। जैसे मैंने इस पर क्लिक करते ही वो ऑन हो गया, वहाँ दिख जाएगा। अब देखिए जैसे मैं डेटा सेवर पर ऑन करता हूँ तो ये डेटा सेवर ऑन हो गया, बिल्कुल android की तरह काम करता है, जैसे कि डेटा सेव होने लग जाएगा। इसको मैं हटा दूंगा तो वहाँ से हट जाएगा, वो हट गया। मैं ब्लैक मेनू हटा देता हूँ, हट गया। ये हटा देता हूँ और देख हट गया। नोट हटा देता हूँ, हट गया। बस एक्सटेंशन रहने देता हूँ कि क्या कि मैं यहीं से एक्सटेंशन के सारे एक्सटेंशन यूज़ कर सकूँ। जिस पर मैं क्लिक कर दूंगा वहाँ पर ओपन हो जाएगा। तो एक्सटेंशन ऐसे ही होता है। ऐड करने के लिए फिर वही तरीका है, आप ऐप्स पे जाइए, वेब करो, वेब स्टोर में जाइए, जाने के बाद आप गेम्स पे नहीं जाना, एक्सटेंशन में जाना है और इसको ऐड कर लीजिए। जो भी ऐड करेंगे सब कोने में ऐड होता जाएगा, उसके हर किसी का अपना फीचर है। किसी पे भी क्लिक करिए, क्लिक करने के बाद यहाँ पढ़िए कि ये क्या चीज़ आपको देना चाहता है। पिक्चर देखिए, पिक्चर से मतलब पता लग जाए कि क्या चीज़ है ये। अगर आपको पढ़ाई में समझ में नहीं आ रहा है, पिक्चर में पता लग रहा है कि जो आपका जो ये लिरिक्स है जो बोलेगा वो दिखने लग जाएगा। इस अगर आप कोई गाना सुनते हैं जो बिल्कुल सर्टिफाइड है तो आपको उसका लिरिक्स बिल्कुल ये इस एक्सटेंशन को ऐड करने के बाद उसका गाना का लिरिक्स दिखने लग जाएगा, बिल्कुल कलरफुल जैसे ये दिख रहा है। तो ये इसने दिखा दिया इस एक्सटेंशन ने। ये एक्सटेंशन क्या करता है ये बता देगा, ये कैलेंडर बना देता है कोने में जैसे ये बना रखा है, ठीक है। अब आगे चलते हैं, ये क्या करता है, ये फ़ोटो को काट के ऐसे निकाल सकता है। और यहाँ पर ये दिखा रहा है कि फ़ोटो फ़ोटो को आप पूरा वेबसाइट को ऐसे काट के निकाल सकते हैं। ये देखिए सारा चीज़ करके दिखा रहा है कि आप ऐसे ऐसे बना सकते हैं। तो हर एक चीज़ को ऐड कर करके चेक करते हुए कौन सा क्या चीज़ है, बड़ा अच्छा फीचर है। तो मैंने देखा, जैसे मैंने डिक्शनरी बना रखा था, इंग्लिश न्यूज़ पढ़ रहा था मैं, न्यूज़, और मैं गया एक्सटेंशन में और मैंने ऐड कर लिया था गूगल ट्रांसलेटर, यहाँ पर था, ये रहा गूगल ट्रांसलेटर, इसको मैंने ऑन कर लिया। ऑन करने के बाद एक बार और रिफ्रेश करना पड़ता है जब ओपन हो जाता था, इसको रिफ्रेश करिएंगे एक बार। करने के बाद देखिए अब जैसे ही मैंने इस पर क्लिक किया, किसी भी वर्ड पे डबल क्लिक करने का मौका मिल जाना चाहिए, मिल नहीं रहा है, अब मिलेगा डबल मौका क्लिक करने का मौका। हाँ, अब हमने किसी भी, भी कर देंगे, ये रहा, तो ठाकरे है, ये साइड पे करके देखते हैं, ये रहा साइड पे कहा, कहा हुआ। तो ये है गूगल ट्रांसलेटर। और जो मैंने जी इमेज जूम किया था वो था जी होवर जूम, उस एप्लीकेशन का नाम था। बाकी मैं यही बताना चाहता हूँ कि इसमें एक्सटेंशन क्या होते हैं। तो ये जितना फीचर मैंने अभी समझाया सारा चीज़ एक्सटेंशन था। आई होप आपको समझ में आ गया होगा एक्सटेंशन क्या होता है। आप कोने में जाके जो ऐड करते जाएंगे वो एक्सटेंशन है। आई होप अपने वीडियो एंजॉय किया होगा और प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करिएगा, मैं ऐसे वीडियो लाता रहता हूँ। मेरा वीडियो बहुत नहीं, आप सब्सक्राइब कर लीजिए, यूज़फुल बहुत वीडियो है मेरा, इतना मुझे पता है। Thank you for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में।